नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जेपीएससी कार्यालय का घेराव करने जा रहे अभ्यर्थियों पर लाठीचार्ज। जेपीएससी कार्यालय का घेराव करने जा रहे अभ्यर्थियों पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया है। रांची के मोराबादी स्थित बापू वाटिका में जुटे थे और जेपीएससी ऑफिस का घेराव करने के लिए आगे बढ़ रहे थे। इन्हें रोकने के लिए बैरिकेडिंग की गई थी। इसी दौरान पुलिस से नोका झुकी हुई और वे आगे बढ़ने पर अड़े थे। इसी दौरान पुलिस ने इन पर लाठीचार्ज किया। आपको बता दें कि ये अभ्यर्थी सातवीं, आठवीं, नौवीं और दसवीं सिविल सेवा पीटी का रिजल्ट रद्द करने की मांग को लेकर आंदोलन कर रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार अगले चार दिनों तक रांची में मौसम सामान्य रूप से शुष्क बना रहेगा। इसके बाद शनिवार के राजधानी सहित राज्य के अन्य जिलों में हल्के से मध्य दर्ज के बादल देखने को मिल सकता है। इस दौरान रात में ओस गिरने से लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ेगा। बता दें, सुबह और शाम में कनकनी बढ़ेगी। शनिवार तक शहर का न्यूनतम तापमान तेरह डिग्री सेल्सियस के आसपास पहुंचने की संभावना है। हालांकि दिन में हल्की धूप निकलने से लोगों को राहत मिलेगी। झारखंड की सभी विश्वविद्यालयों में नई शिक्षा नीति जल्द होगी लागू। केंद्र सरकार के निर्देश पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने देश में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू करने की कार्रवाई शुरू कर दी है। यूजीसी के अध्यक्ष ने सभी विश्वविद्यालयों के कुलपति को पत्र भेजकर नई शिक्षा नीति को लागू करने की तैयारी शुरू करने का निर्देश दिया है। साथ ही सभी विश्वविद्यालयों में जल्द नेशनल एजुकेशन पॉलिसी सेल स्थापित करने का निर्देश दिया है। यह सेल नीति के सभी आवश्यक पहलुओं का अध्ययन कर इसे लागू करने की दिशा में कार्रवाई करेगा। इसके अलावा सेल समय समय पर इसकी निगरानी करेगा। झारखंड के पंद्रह युवाओं को पुणे की कंपनी में नौकरी। राज्य सरकार के नगर विकास एवं आवास विभाग अंतर्गत नगरीय प्रशासन निदेशालय कार्यालय में बड़की सरैया के पंद्रह युवाओं को मात्र दो माह के प्रशिक्षण पर प्रति माह सत्रह हजार पाँच सौ रुपये की तनख्वाह पर पुणे में नौकरी मिली है। बता दें, नगर विकास एवं आवास विभाग की तरफ से इन्हें सोमवार को नियुक्ति पत्र दिया गया। ये वो छात्र हैं जो मैट्रिक के बाद इंटरमीडिएट और कुछ स्नातक की शिक्षा ले रहे हैं। 2024 तक फोर्टिफाइड राइस का होगा वितरण। आज़ादी के अमृत महोत्सव कार्यक्रम के तहत खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण प्रणाली राज्य मंत्री अश्विनी कुमार चौबे ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आम लोगों की खाद्य सुरक्षा, किसानों के कल्याण और आत्मनिर्भर भारत के लिए सरकार संकल्पित है। वर्ष 2024 तक सभी लाभकारी योजनाओं के तहत फोर्टिफाइड राइस का वितरण किया जाएगा। उन्होंने बताया कि झारखंड में खाद्य भंडारण क्षमता 4.45 लाख मीट्रिक टन हो गया है, जो 2015 में 2.32 लाख मीट्रिक टन था।
इंटरमीडिएट फॉर्म भरने के लिए विशेष तिथि घोषित करने की मांग। जैक द्वारा आयोजित इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 के लिए परीक्षा प्रपत्र भरने से वंचित छात्र एवं छात्राओं ने मंगलवार को प्रदर्शन कर जैक से परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि बढ़ाने की मांग की है। बता दें, झारखंड छात्र कल्याण परिषद के बैनर तले सैकड़ों छात्रों ने प्रदर्शन कर छात्र हित में निर्णय लेते हुए तिथि बढ़ाने की मांग की। छात्र कल्याण परिषद के अध्यक्ष इकबाल ने बताया कि ग्रामीण क्षेत्र में सैकड़ों छात्र पैसे और जानकारी के अभाव में इंटरमीडिएट के फॉर्म भरने से वंचित हो गए हैं। किसानों की मेहनत लूट रहे बिचौलिए रविंद्रनाथ महतो। झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो ने कहा कि किसानों की मेहनत बिचौलिए लूट रहे हैं। आज ग्लोबल बाजार भी किसानों की मेहनत को लूट कर ले जा रहे हैं। अब बाजार घर आता है और हम अपने उत्पाद को बाजार तक नहीं ले जा पाते। जब तक किसानों को उत्पाद के लिए उचित बाजार व मूल्य नहीं मिलता, तब तक किसानों का आर्थिक सुधार नहीं हो सकता। विधानसभा अध्यक्ष मंगलवार को दक्षिणी Chota Nagpur regional handloom weavers cooperating union limited Irba में आधुनिक बुनकर प्रशिक्षण केंद्र एवं ई कॉमर्स का उद्घाटन करने के बाद उपस्थित लोगों को संबोधित कर रहे थे। एकलव्य विद्यालय निर्माण के विरोध में 21 दिसंबर को मुख्यमंत्री आवास का घेराव। सीलागाई में एकलव्य आवासीय विद्यालय की जमीन की जमाबंदी रद्द करने को लेकर 21 दिसंबर को मुख्यमंत्री आवास का घेराव होगा। यह निर्णय मंगलवार को रांची प्रेस क्लब में हुई प्रेस वार्ता में दी गई। बता दें, आयोजन राजी पढ़ा झारखंड आदिवासी महासभा, केंद्रीय सरना समिति, आदिवासी अधिकार मंच, राजी पढ़ा सरना प्रार्थना सभा भारत, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, झारखंड क्षेत्रीय पढ़ा समिति हटिया, आदिवासी हातू महासभा खूंटी ने संयुक्त रूप से किया है। धान के प्रति क्विंटल उन्नीस सौ चालीस रुपया और बोनस एक सौ दस रुपया मिलेंगे। इस वर्ष सरकार ने धान अधिप्राप्ति के लिए एमएसपी उन्नीस सौ चालीस रुपये प्रति क्विंटल तय किया है। इसके अलावा किसानों को एक सौ दस रुपये बोनस के तौर पर दिए जाएंगे। किसानों को धान की कीमत प्रति क्विंटल दो हज़ार पचास रुपये मिलेंगे। बता दें, खूंटी जिले में धान अधिप्राप्ति के लिए किसानों के निबंधन का काम शुरू हो गया है। निबंधन के लिए किसानों को एक फॉर्म भरना होगा, जिसमें उनका नाम, मोबाइल नंबर, आधार संख्या, मतदाता पहचान पत्र संख्या, किसान के बैंक का नाम और खाता संख्या होना जरूरी है। झारखंड में कोरोना के चौदह नए केस मिले हैं, जबकि चौदह मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में पचहत्तर सौ उनासी नए केस मिले हैं, जबकि बारह हज़ार दो सौ दो लोग स्वस्थ भी हुए हैं। धन्यवाद।